दुनिया की कोई भी चीज़ रोक नहीं पाएगी बालों को लंबा होने से। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगी कि आप किस तरीके से आप मेरी तरह लंबे बाल पा सकते हैं। मुझे कई बार कमेंट आया कि दी हमें आपकी तरह बाल चाहिए और हमने बहुत सारी रेमेडी यूज़ की हैं लेकिन हमारे बालों पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। क्या आप हमें ऐसी रेमेडी बताएंगे जिसमें मास्क भी हो और ऑयल भी हो? ठंड में मास्क लगाना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है क्योंकि ठंड लग जाती है और मन भी नहीं होता है बहुत देर तक मास्क रखने का। तो फ्रेंड्स, ठंड में बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है बालों की केयर करने की। अगर ठंड में हम अपने बालों पे केयर नहीं करते हैं तो एक तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ्रिजी रहते हैं बाल, बहुत ही ज़्यादा रूखे सूखे बेजान, हमारे बालों में से चमक बिल्कुल उड़ सी जाती है। और अगर हम केयर नहीं करेंगे सही तरीके से तो बालों की और भी जो समस्या है वो बढ़ जाती हैं, जैसे डैंड्रफ हो गया और बीच में से बाल टूट कर गिरना हो गया। अगर आप मेरी तरह बाल चाहते हैं तो फ्रेंड्स, जो रेमेडी आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ आप इस रेमेडी का ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें, क्योंकि इस रेमेडी में मास्क भी है और ऑयल भी है। आपको ना ही ठंड लगेगी और बल्कि आपके बालों को पूरी तरीके से पोषण मिलेगा और अपने बालों को आप एक महीने में लंबा, घना और मजबूत बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन आपको कम से कम इसको एक महीने ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना है। अगर आप एक महीने तक अप्लाई करेंगे तो आपके बालों में डिफरेंस ज़रूर नज़र आएगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है, थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं वीडियो।
इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए एक अंडा, एग हमें चाहिए। हमें सिर्फ इसका जो है वाइट वाला पार्ट होता है वही लेना है, येलो वाला पार्ट बिल्कुल नहीं लेना है। तो इस तरीके से मैं तोड़ रही हूँ, तो इसका जो वाइट वाला पार्ट है वो निकाल लूँगी। आपको जिस तरीके से वाइट वाला पार्ट निकालना है आप निकाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से जो है वाइट वाला पार्ट जो है मैं पूरा निकाल लूँगी। वाइट वाला पार्ट जो है वो पूरी तरीके से निकल चुका है। अब इसके बाद जो दूसरी चीज़ ऐड करनी है वो है ऑलिव ऑयल। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें ऑलिव ऑयल ही लेना है, हमें कोई और ऑयल नहीं लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैं तीन से चार चम्मच जो है ऑयल को ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको तीन से चार चम्मच ऑयल इस तरीके से लेना है। अगर देखिए आपके बाल छोटे हैं, मतलब कंधे तक हैं, तो आप एक चम्मच लीजिए। अगर आपके कंधे से लंबे हैं बाल तो आप दो चम्मच लीजिए, अगर आपके हिप्स तक हैं तो आप तीन चम्मच लीजिए या फिर चार चम्मच लीजिए। जो है अपने बालों पे इस तरीके से अप्लाई करना है। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात तो यह है, ये ऑयल भी है और मास्क भी है, तो आपको यहाँ पर डबल डबल चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ऑयल भी लगा लगा लिया हमने और मास्क भी अप्लाई कर लिया। तो सबसे अच्छा तरीका यह है। इसके कई बेनिफिट हैं। हमने इसमें अंडा ऐड किया है तो अंडे में प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, तो ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, हमारे बालों को मजबूत बनाता है, hair growth के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, hair fall के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपका बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है तो आप अंडे को इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने hair fall को जो है कम कर सकते हैं। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है, अगर मैं फास्ट नहीं करती तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से जो है आप अपने पूरे बालों में अप्लाई कर लीजिए। और ऑलिव ऑयल के तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। जिनके बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे हैं तो ये ऑलिव ऑयल लगा सकते हैं, खाली ऑलिव ऑयल भी लगा सकते हैं, या आपके बालों में जान डाल देगा। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो ऑलिव ऑयल है ये आपके hair fall को भी रोकता है, साथ ही साथ आपके बालों को घना करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इस तरीके से जो है आप अपने स्कैल्प में लगा लीजिए और उसके बाद जो है अपने पूरे बालों की लेंथ में अप्लाई कर लीजिए। फ्रेंड्स, इसको कब कब लगाना है, आप इसको वीक में दो बार भी लगा सकते हैं, एक बार भी लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जिस हिसाब से आपके बाल हैं आप उस हिसाब से देख लीजिए और आप अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए। आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं, अगर आप स्मेल थोड़ी बहुत आएगी, ज़्यादा नहीं आएगी, अगर आप स्मेल को बर्दाश्त कर सकते हैं तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं, या फिर आप एक या दो घंटे भी आप अपने बालों में रख सकते हैं। जिस तरीके से आपको मतलब आराम लगे आप उस तरीके से कर सकते हैं। तो अच्छे से जो है अपने स्कैल्प में लगाना है और अपने बालों की लेंथ में अप्लाई करना। और फ्रेंड्स, हम पता है अक्सर क्या करते हैं, अपने बालों में तो स्कैल्प में तो अच्छे से लगा लेते हैं, लेकिन बालों की लेंथ में नहीं लगाते हैं, जिससे हमारे बाल नीचे से ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रूखे सूखे और दो मुँहे हो जाते हैं। तो इसलिए हमें बालों की लेंथ में भी ध्यान देना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने अपने पूरे बालों में लगा लिया है। अब मैं इसको जो है जूड़ा बना लूँगी। मैं ये ओवरनाइट रखने वाली हूँ। ओवरनाइट के बाद जो है मैं मैंने मॉर्निंग में हेयर वॉश किया था, तो आप जो है इस तरीके से माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लीजिए। मैं आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा। अगर आपके बाल ज़्यादा ख़राब नहीं हैं तो, अगर ख़राब भी होंगे तो भी आपको थोड़ा-थोड़ा अंतर नज़र ज़रूर आएगा। आपको अच्छे से हेयर वॉश करना है ताकि आपके बालों में से स्मेल ना आए।
ठीक है फ्रेंड्स, जब मैंने अपना हेयर वॉश किया था तो जब मैंने अपने बालों को सुखा लिया था तो ये इस तरीके से आपको रिज़ल्ट मिलेगा। आपके बालों में शाइन ऐड होगी, आपके बाल सुलझे रहेंगे, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होगा। अगर आप लगातार करते रहेंगे तो आपके बाल लंबे भी हो जाएंगे, घने भी होंगे, silky, सॉफ्ट और मैनेजेबल भी होंगे। तो आप इस रेमेडी का ज़रूर इस्तेमाल करें और आप इस रेमेडी का फ़ायदा भी उठाएं। इफ़ेक्टिव भी है और सस्ती भी है। ठीक है फ्रेंड्स, आप इसको वीक में एक या दो बार ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करें।
आई होप फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुँचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.